Source inductance. तो देखो source inductance क्या होती है, जो आपकी सप्लाई होती है, अगर सप्लाई में inductance है, यानी जो आपका एसी सोर्स है उसके अंदर अगर एक inductance है हमारे पास, तो उस inductance को हम कहते हैं source inductance. और source inductance का इंपैक्ट क्या होता है मेरे भाई? देखो source inductance कभी भी किसी भी करंट को इमीडिएटली चेंज नहीं होने देता। यानी जब सर्किट में सोर्स के साथ इंडक्टर लगा है तो आईएस यानी कि जो सप्लाई का करंट है that can not change instantly, that can not change instantly, और इसी वजह से source inductance को अलग से पढ़ा जा सकता है। जयेश मेरे भाई सर्टिफिकेट मेरे ख्याल से अभी अपलोड नहीं करना है, सर्टिफिकेट बाद में अपलोड होगा, but you should have the certificate, एक बार चेक कर लेना, ठीक है। अब मेरी बात को ध्यान से सुनना। तो मैंने क्या बोला, source inductance क्या करेगा, ये सोर्स करंट को इमीडिएट चेंज होने से रोकेगा। Source current should never change immediately, it should always change gradually because inductor does not allow sudden change of current. तो इतनी सी बात आपको ध्यान रखनी है। देखो ये सोर्स का inductance है एलएस, तो हम क्या कहते हैं, LS does not allow, does not allow source current to change instantly, to change instantly. तो देखो क्या होता है, अब इस सर्किट का वर्किंग कैसे ये समझना। ये वन पल्स कन्वर्टर हम लेके चल रहे हैं, यानी half wave rectifier with a free wheeling diode. अब इसके अंदर हम ये मान के चल रहे हैं कि भाई आई नॉट कांस्टेंट है, ऐसा हमने मान रखा है that I naught is constant, ये वाला जो करंट है। अब देखो इसके अंदर क्या होगा, इसके अंदर क्या होगा मेरे भाई, सबसे पहले आप अल्फा पे एससीआर को ट्रिगर करोगे, यानी देखो जीरो से अल्फा में, जीरो से अल्फा में सप्लाई से आने वाला करंट जीरो रहेगा जब तक एससीआर ट्रिगर्ड नहीं था, ठीक है। अब क्या होगा, अल्फा से एक certain angle alpha plus mu तक आईएस, ध्यान से समझना, IS increases from zero to I naught. अब आप कहोगे सर ये क्या है अल्फा प्लस म्यू, तो देखो मेरे भाई जो सप्लाई करंट है वो आई नॉट अचानक से नहीं बन सकता। आपने थायरिस्टर ऑन किया, आपने थायरिस्टर ऑन किया तो अचानक से उसका करंट आई नॉट नहीं हो जाएगा, ये इंडक्टर उसे रोकेगा। ये इंडक्टर अगर उसे रोकेगा तो उसके करंट को आई नॉट जाने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। अब वो टाइम कितना लगेगा, वो लगेगा ये म्यू एंगल।
तो ये म्यू एंगल क्या बता रहा है कि करंट को जीरो से आई नॉट जाने में कितना एंगल या कितना टाइम लगता है, दैट इज दिस म्यू। बात समझ आई? अब एक बार आई एस हो गया आई नॉट, फिर क्या होगा मेरे भाई, अल्फा प्लस म्यू से लेके पाई तक I S is I naught. लेकिन, लेकिन पाई के बाद क्या होगा, जैसे ही वोल्टेज नेगेटिव जाने की कोशिश करेगी, आपको पता है पाई के बाद आपकी वोल्टेज नेगेटिव में जाना स्टार्ट करती है, तो पाई के बाद जैसे ही वोल्टेज नेगेटिव में जाना स्टार्ट करेगी, फ्री व्हीलिंग डायोड उसे जाने नहीं देगा। बात समझ रहे हो ना, फ्री व्हीलिंग डायोड उसे जाने नहीं देगा, तो फ्री व्हीलिंग डायोड स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन मेरे भाई अगेन बात वही है कि सोर्स का करंट अचानक से जीरो भी नहीं हो सकता, तो वो ग्रेजुअली घटेगा। तो मैं कहता हूं after pi, after pi freewheeling diode turns on, freewheeling diode turns on, but, but IS cannot become zero, cannot become zero suddenly. इसीलिए क्या होता है मेरे भाई कि पाई से लेके पाई प्लस म्यू तक आपका ना thyristor, thyristor and freewheeling diode दोनों कंडक्ट करते हैं, दोनों कंडक्ट करते हैं और सप्लाई का करंट जाता है आई नॉट से जीरो। यानी आपकी जो सप्लाई का करंट है ना तो वो आई नॉट अचानक से जाएगा, ना ही वो आई नॉट से जीरो अचानक जाएगा, ग्रेजुअली बढ़ेगा, ग्रेजुअली गिरेगा। तो इस चीज में जो टाइम लगता है, जो एंगल लगता है, that is called as the overlap angle. अब मेरी बात को ध्यान से समझना, पहले मैं सप्लाई का करंट यहां ड्रॉ करता हूं। देखो अब ये एंगल है अल्फा, ये है अल्फा प्लस म्यू, ये है पाई और ये है पाई प्लस म्यू। अब देखो अल्फा से बढ़ना शुरू हुआ करंट, बढ़ा भाई, अल्फा प्लस म्यू तक आई नॉट पहुंच गया तो आई नॉट रह गया, फिर पाई से पाई प्लस म्यू पे आ गया, फिर मेरे भाई ये जीरो रह गया, फिर मेरे भाई ये जीरो रह गया। तो एक बार आई नॉट गया, फिर आई नॉट से जीरो आया और फिर जीरो ही रह गया। ये है आपका सप्लाई का करंट। लेकिन देखो एक चीज देखना, मान लो ये करंट है फ्री व्हीलिंग डायोड का और इधर से आ रहा है आपके पास सप्लाई करंट, तो ये दोनों करंट मिलके ही तो लोड में जा रहे हैं मेरे भाई। केसीएल अगर लगा लो तो आप ये भी तो कह सकते हो I S plus I F D is I naught. बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है सर। और आई नॉट तो कांस्टेंट है, आई नॉट तो कांस्टेंट है, माने कि डायोड का करंट ऐसा होना चाहिए जो सप्लाई में जुड़ के क्या दे दे, कांस्टेंट वैल्यू। जो सप्लाई में जुड़ के क्या दे दे मेरे भाई, कांस्टेंट वैल्यू। तो देखो इस तरह से जैसे सप्लाई करंट बढ़ेगा डायोड का गिरेगा, सप्लाई करंट गिरेगा डायोड का बढ़ेगा। तो ये आ गया आपके पास आई फ्रीव्हीलिंग डायोड। ध्यान से देखो, ब्लू वाला जो ग्राफ है वो रेड वाले का एग्जैक्ट कॉम्प्लीमेंट है। रेड वाला बढ़ता है तो ब्लू वाला गिरता है, और रेड वाला गिरता है तो ब्लू वाला बढ़ता है, तो दोनों का सम हमेशा कांस्टेंट आएगा, that is I naught, that is I naught. अब देखो मेरे भाई, ये जो ओवरलैप एंगल है इसमें डायोड और थायरिस्टर दोनों का करंट नॉन जीरो है। डायोड और थायरिस्टर दोनों का करंट नॉन जीरो है, इसीलिए दोनों कंडक्टिंग है। और अगर डायोड कंडक्टिंग है, दोनों कंडक्टिंग है, लेकिन अगर डायोड कंडक्टिंग है तो वी नॉट तो मेरे भाई जीरो आना ही आना है, वी नॉट तो जीरो आना ही आना है, ठीक है। तो जब दोनों कंडक्टिंग है मेरे भाई तो वी नॉट तो जीरो आएगा ही आएगा, फिर थायरिस्टर कंडक्ट करेगा, फिर दोनों कंडक्ट करेंगे, फिर जीरो, ठीक है। जब जब डायोड कंडक्ट करेगा वी नॉट जीरो आएगा, वी नॉट जीरो आएगा। अब कायदे से देखो मेरे बंधु, थायरिस्टर को अल्फा से शुरू हो जाना चाहिए था, या ये कह दो वी नॉट को वी एस बन जाना चाहिए था अल्फा से, लेकिन वी नॉट ने सप्लाई को ट्रैक कहां से किया है? अल्फा प्लस म्यू से। कहां से शुरू किया है? अल्फा प्लस म्यू से, क्योंकि इस दौरान ये जो एरिया है, इस दौरान thyristor plus freewheeling diode conduct, दोनों कंडक्ट कर रहे हैं, दोनों कंडक्ट कर रहे हैं, और दोनों कंडक्ट कर रहे हैं तो मेरे भाई वी नॉट है जीरो, तो वी नॉट है जीरो। और अगर सिर्फ थायरिस्टर कंडक्ट कर रहा होता तो वी नॉट आता वी एस, यानी सोर्स का इंडक्टर नहीं होता तो सप्लाई का करंट तो इंस्टेंटली बदल सकता था, सोर्स में इंडक्टर नहीं होता तो इंस्टेंटली बदल सकता था ना। तो जैसे ही थायरिस्टर चालू करते तुरंत उसका करंट I नॉट चला जाता, इमीडिएटली उसका करंट I नॉट चला जाता। तो जो करंट अभी ग्रेजुअली बढ़ के आई नॉट जा रहा है, ये वर्टिकली ऐसे जाता आई नॉट, ये वर्टिकली चला जाता आई नॉट, वर्टिकली चला जाता तो थायरिस्टर का कंडक्शन सीधे अल्फा से स्टार्ट हो जाता, और उस केस में आपका जो वोल्टेज का ग्राफ है वो अल्फा से स्टार्ट होता। वो कहां से स्टार्ट होता? अल्फा से। तो मैं यही चीज लिखता हूं कि without L S, without L S V naught equal to V S, यानी कि V M sine omega T, V M sine omega T कहां से कहां तक? अल्फा से लेके पाई, ठीक है। और with L S With L S V naught equal to V M sine omega T, कहां से कहां तक, अल्फा प्लस म्यू से लेके पाई, अल्फा प्लस म्यू से लेके पाई। तो मेनली ये डिफरेंस आया कि अल्फा की जगह कंडक्शन शिफ्ट हो गया या वी नॉट शिफ्ट हो गया अल्फा प्लस म्यू से। अब देखो बंधु, यहां से ना वी नॉट एवरेज निकाल लेते हैं, क्योंकि रेक्टिफायर में तो सबसे इंपॉर्टेंट पैरामीटर है average output. One by two pi alpha plus mu से लेके पाई तक V M sine omega T D omega T D omega T. तो मेरे भाई V M by two pi one plus cos alpha plus mu, alpha plus mu. देखो एक तो डेरिवेशन आपको ना हमेशा ये करनी होती है, ये चीज याद रखना, कभी भी डेराइव करोगे या source inductance का पूरा एनालिसिस करोगे तो सबसे पहली डेरिवेशन तो आप लोग क्या करने वाले हो कि वी नॉट एवरेज कितना आ रहा है। वी नॉट एवरेज आपको हमेशा डिराइव करना पड़ेगा। एक वी नॉट एवरेज डिराइव कर लेना बिना source inductance के, एक डिराइव कर लेना बिना source inductance के, कितना आएगा? बस इतना फर्क है कि इंटीग्रेशन अल्फा प्लस म्यू की जगह अल्फा से होगा। कहां से होगा मेरे भाई? अल्फा से होगा, ठीक है। तो देखो V M by two pi one plus cos alpha, ठीक है, वन प्लस कॉस अल्फा यही बनेगा ना, यही बनेगा। अब इसके अलावा, इसके अलावा मेरी बात ध्यान से सुनो कि जब दोनों डिवाइसेस कंडक्ट कर रहे थे, जब इस सर्किट में डायोड भी ऑन था, जब ये थायरिस्टर भी ऑन था, तो ध्यान देना ये पूरा लूप कंप्लीट हो गया था, ये पूरा लूप कंप्लीट हो गया था, जिस कारण से सप्लाई का सारा वोल्टेज इंडक्टर पे आ गया था। सप्लाई का सारा वोल्टेज किस पे आ गया था? इंडक्टर पे आ गया था। तो मैं कहता हूं ओवरलैप के दौरान, ओवरलैप के दौरान, ड्यूरिंग ओवरलैप, यानी कहां से कहां तक, अल्फा से अल्फा प्लस म्यू, इंडक्टर का वोल्टेज क्या था? सप्लाई के बराबर था ये।
अब इंडक्टर के अंदर तो सोर्स वाला ही करंट जाता है ना, ध्यान से देखना, इंडक्टर में तो सोर्स करंट जाता है, आईएस, आईएस जाता है। तो आईएस जो था, जो सप्लाई का करंट था मेरे भाई, ये लाल वाली वेवफॉर्म किसकी थी? ये आईएस की वेवफॉर्म थी। ये जा रही थी अल्फा से अल्फा प्लस म्यू में, जीरो से आई नॉट. करंट बढ़ के गया था जीरो से कहां तक? आई नॉट तक। तो अब जब मैं इंटीग्रेशन करूंगा ना मेरे दोस्त, तो इंटीग्रेशन में मैं इस बात का ध्यान रखूंगा कि करंट गया था जीरो से आई नॉट, जीरो से आई नॉट। तो देखना जरा, एक स्टेप डायरेक्टली लिख रहा हूं मैंने ना, ओमेगा से मल्टीप्लाई डिवाइड कर लिया है। ऐसा मैं क्यों करता हूं हमेशा? ताकि एंगल में इंटीग्रेशन कर पाऊं, समझ रहे हो? इंटीग्रेशन किसकी टर्म्स में करना है मुझे? एंगल की टर्म्स में करना है। तो आई नॉट इज ये आ जाएगा, ये आ गया आई नॉट, ये आ गया आई नॉट मेरे भाई, ठीक है, आई नॉट आ गया ना, सिंपल है। अब अगर आप ये दो we not का डिफरेंस ले लो, एक बिना inductance वाली और एक inductance के साथ वाली, ये दो we not का डिफरेंस ले लो, तो मैं ये कह सकता हूं मेरे भाई कि चेंज इन we not, दोनों का अगर आप डिफरेंस निकालोगे ना तो ये आएगा। सिंपल है, बस सब्ट्रैक्ट करना है, ज्यादा लोड मत लेना, बस सब्ट्रैक्ट करना है। समझ आया? अब cos alpha minus cos alpha plus mu इसमें भी आ रहा है, इसमें भी आ रहा है, तो इसको अगर आई नॉट की टर्म्स में लिखें, वीएम इंटू this term को रिप्लेस कर दो, ये ना एल एस एल एस कर लेते हैं, ठीक है, omega L S I naught by two pi. तो देखो इतना, यानी मेरे भाई we not की वैल्यू में कितना चेंज आ जाता है, F L S I naught. यानी अगर आप फ्रीक्वेंसी बढ़ाओगे तो भी we not में ज्यादा डिक्रीमेंट आएगा, एल एस बढ़ाओगे तो भी डिक्रीमेंट ज्यादा आएगा, आई नॉट बढ़ाओगे तो भी डिक्रीमेंट ज्यादा आएगा। क्या ज्यादा आएगा? डिक्रीमेंट, डिक्रीमेंट। ये समझ आया सिंगल पल्स कन्वर्टर का? सिंगल पल्स कन्वर्टर का समझ आया सभी लोगों को? क्या हो रहा है? We not में डिक्रीमेंट कितना आ रहा है? F L S I naught. तो देखो मैं आपको लिखवा देता हूं, V naught without L S कितना था अपना?
V M by two pi one plus cos alpha, V naught with L S कितना था, V M by two pi one plus cos alpha plus mu, ठीक है। फिर इसके बाद delta V naught F L S I naught और I naught V M by cos alpha minus cos alpha plus mu. देखो मैं आपको अगर बोलूं इसमें से रट के क्या जाना है एग्जाम के अंदर, इसमें से याद क्या करके जाना है, तो बस ये याद करके जाना है मेरे भाई। This is something that you will remember, ठीक है। और इसके अंदर मेन चीज क्या है, मेन चीज क्या है, एफ बढ़ाओ, एल एस बढ़ाओ या आई नॉट बढ़ाओ, आपका वी नॉट का चेंज बढ़ता ही है, वी नॉट का चेंज बढ़ता ही है, ये चीज समझने वाली है। तो मुझे बताओ सिंगल पल्स कन्वर्टर समझ आया, वन पल्स कन्वर्टर, कि किस तरह से source inductance आपके कन्वर्टर के ऑपरेशन को अफेक्ट करता है, ये बात सबको क्लियर हुई कि नहीं हुई, ये बताओ। ठीक है, तो आगे चलते हैं, टू पल्स कन्वर्टर पे चलते हैं। Two pulse converter, two pulse converter माने full wave rectifier, full wave rectifier. तो टू पल्स कन्वर्टर में अपने पास चार थायरिस्टर हैं, T one, T three, T four और टी टू। ये चार थायरिस्टर हमारे लिए काम करने वाले हैं और ये सप्लाई है भाई आपकी वीएम साइन ओमेगा टी, और इसके साथ इंडक्टर लगा है एल एस जिसमें करंट जाएगा I S, और लोड का करंट तो आप मानोगे कांस्टेंट, आई नॉट को क्या मानोगे, कांस्टेंट। अब देखो मेरे भाई, सबसे पहले इसके ऑपरेशन को समझने की कोशिश करते हैं कि ये काम कैसे करता है, ये काम कैसे करता है। सबसे पहले क्या होगा, अल्फा से लेके पाई प्लस अल्फा तक कौन कंडक्टिंग है आपके, T one T two on है, वी नॉट है वी एस। लेकिन पाई प्लस अल्फा पे, पाई प्लस अल्फा पे जब आप ऑन करोगे टी थ्री टी फोर को, तो अचानक से टी वन टी टू बंद नहीं हो सकते, अचानक से ये बंद नहीं हो सकते। इसीलिए क्या होगा, जब आप ऑन करोगे बाकी के दो थायरिस्टर पाई प्लस अल्फा से, इस दौरान, इस दौरान ऑल थायरिस्टर ऑन, इस दौरान सारे थायरिस्टर आएँगे ऑन, और सारे अगर ऑन आ गए तो लोड हो गया शॉर्ट सर्किट, ये हो गया जीरो, ये हो गया जीरो। अब देखो पाई प्लस अल्फा से टू पाई प्लस अल्फा तक आपके T three T four conduct करेंगे, तो जो वी नॉट आएगा that will be minus V S. और मेरे भाई again two pi plus alpha या अल्फा पे जब आप चालू करोगे ना थायरिस्टर दोबारे से टी वन टी टू वाले, तो वो एकदम ऑन नहीं हो जाएँगे, उन्हें टाइम लगेगा। जब तक वो टाइम लेंगे, जब तक सारे कंडक्ट करेंगे, अगेन वी नॉट रहेगा जीरो। तो कायदे से ये जो लोअर लिमिट है ये अल्फा ना होके क्या बनेगी आपकी, अल्फा प्लस म्यू। ये अल्फा नहीं होगी, ये अल्फा प्लस म्यू होगी, क्योंकि देखो क्या होता है, जब जब आपके थायरिस्टर एक्सचेंज होते हैं, टी वन टी टू से टी थ्री टी फोर जाते हैं, तो आपकी सप्लाई का करंट भी स्विच करता है between I naught and minus I naught. लेकिन सप्लाई का करंट कभी भी इंस्टेंटली नहीं चेंज हो सकता ड्यू टू source inductance, और इस कारण से ये जो स्विचिंग है डिवाइसेस की, इसमें कुछ ना कुछ टाइम लगता है, और वो टाइम क्या हो जाता है, ओवरलैप एंगल, जिसको कह देते हो म्यू, जो स्विचिंग में लगे, यानी टी वन टी टू से टी थ्री टी फोर या टी थ्री टी फोर से टी वन टी टू, ये जाने में कुछ ना कुछ टाइम जरूर लगेगा ड्यू टू source inductance. अब देखो सबसे पहला मैं केस लेता हूं मेरे भाई, अगर source inductance ना होती, source inductance मेरे बंधु अगर ना होती तो आप मेरे भाई मुझसे ये कह रहे होते सर अल्फा से चालू हो गए टी वन टी टू और उन्होंने फॉलो कर लिया वी एस, कौन चालू हो गए टी वन टी टू। फिर आप कहते सर पाई प्लस अल्फा के बाद चालू हो गए टी थ्री और टी फोर, टी थ्री और टी फोर, है ना, और भाई ये आ गए इधर, ठीक है। आप कहते सर ऐसा कंडक्शन होगा अल्फा से पाई प्लस अल्फा, फिर पाई प्लस अल्फा से टू पाई प्लस अल्फा, ठीक है। अब आप कहते सर आई नॉट तो कांस्टेंट ही मान रखा है, तो कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। मैं भी कहता भाई बहुत बढ़िया, आई नॉट तो अपना कांस्टेंट है। सप्लाई करंट की बात करते तो मेरे भाई ध्यान देना, टी वन टी टू कंडक्ट करते तो आई नॉट आता, टी थ्री टी फोर कंडक्ट करते तो माइनस आई नॉट आता।
ठीक है भाई, इस टाइप से। तो ये परफेक्ट ना एक स्क्वायर वेव बन जाती आई नॉट और माइनस आई नॉट की। लेकिन अब यही तो बात है कि source inductance ये स्क्वायर वेव बनने नहीं देगा। क्यों नहीं बनने देगा? क्योंकि उसे इंस्टेंट चेंज पसंद नहीं है। Inductor does not allow instant change of current, uh, uh, basically through the inductor. Current जो इंडक्टर से पास होता है वो इंस्टेंटली नहीं बदल सकता। और यहाँ इंडक्टर से कौन सा करंट पास हो रहा है? I S. तो चला जाए भाई आगे। अब हम क्या कहते हैं कि देखो T1 T2 conduct करना स्टार्ट करेंगे कंप्लीटली अल्फा प्लस म्यू से, और कहां तक करेंगे? पाई प्लस अल्फा तक। फिर ये शुरू करेंगे pi plus alpha plus mu से। ओवरलैपिंग लेनी पड़ेगी आपको, ओवरलैपिंग के बिना मेरे भाई काम नहीं चलेगा। ये अल्फा है। तो जब ओवरलैपिंग आएगी, जब चारों डिवाइस कंडक्ट करेंगी तो लोड रहेगा शॉर्टेड। इस रीजन में देखो लोड रहेगा शॉर्टेड। और जब T1 T2 चालू हो गए तो इन्होंने आउटपुट को क्या कर दिया? वीएस के बराबर, वीएस के बराबर। और जब T3 T4 start हो गए, ठीक है, तो ये हो गया T3 T4 start हो गए तो ये ब्लू वाला ग्राफ आ गया। तो एक आ गया आपके पास रेड वाला ग्राफ T1 T2 और एक आ गया आपके पास ब्लू वाला ग्राफ T3 T4 का। लेकिन इसमें ध्यान देने वाली बात यह है, जो हिस्सा पहले V naught में कवर हो रहा था वो अब कवर नहीं हो रहा। ये नजर आ रहा है, ये हिस्सा अब कवर नहीं हो रहा। यहां पे देखो ये हिस्सा बिल्कुल कवर हो रहा था अल्फा से अल्फा प्लस म्यू वाला, लेकिन अब देखो अल्फा से अल्फा प्लस म्यू का आउटपुट है जीरो। आउटपुट क्या है आपका? जीरो। अब बात है आई नॉट तो अभी भी कांस्टेंट है, तो हम लोग ग्राफ बनाते हैं, एक काम करते हैं I T one T two का। तो देखो टी वन टी टू का ग्राफ कैसे बनेगा, यहां तक रहेगा जीरो, फिर ग्रेजुअली ग्रो करेगा, फिर आई नॉट जाएगा, फिर ग्रेजुअली फॉल करेगा। ये जो लाल वाला ग्राफ है ना, ये I T one T two का मैंने बनाया है।
अब लोड में तो देखो करंट I not ही जाना चाहिए, फिर चाहे वो T1 T2 supply करें या T3 T4 supply करें, कोई भी सप्लाई करे, लोड को कितना करंट चाहिए भाई उसे मतलब ही नहीं है। वो तो कह रहा है कोई भी लाके दो, मुझे आई नॉट लाके दो, ठीक है। तो क्या होगा, T3 T4 पहले आई नॉट दे रहे होंगे, फिर उनका करंट घटने लगेगा, फिर जीरो हो जाएगा, फिर इनका करंट बढ़ने लगेगा, फिर आई नॉट हो जाएगा, I T three T four, ठीक है। तो लोड में जो करंट जा रहा है आई नॉट कांस्टेंट रहने के लिए T one T two, T one T two का करंट जब बढ़ेगा तो टी थ्री टी फोर का गिरेगा, फिर टी वन टी टू का गिरेगा जब टी थ्री टी फोर का बढ़ेगा, ऐसा हो जाएगा। अब सप्लाई के अंदर जो करंट आता है, अब गजब की बात यह है कि आपको सप्लाई करंट ध्यान देना है। देखो टी वन टी टू में जो करंट गया मेरे भाई वो है ये, और टी थ्री टी फोर में जो आया वो है ये। अब जरा ना आप केसीएल लगा के सप्लाई करंट की बात कर लो, तो आप कहोगे सर केसीएल से दिख रहा है I T one T two minus I T three T four. बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, ठीक है, ये क्लियर हुआ। गुड्डू कौन सा पॉइंट समझ नहीं आ रहा मेरे भाई बताओ, इसमें कौन सा पॉइंट क्लियर नहीं है? हमने क्या बोला है कि सप्लाई का करंट ऐसे अचानक से नहीं बदल सकता कि कभी तो T three T four conduct कर रहे थे और कभी टी वन टी टू करने लगे। तो इसका मतलब है ये स्विचिंग में टी वन टी टू और टी थ्री टी फोर के बीच की स्विचिंग में कुछ इंटरवल लगेगा, उसी इंटरवल को तो हम ओवरलैप एंगल कह रहे हैं। तो टी वन टी टू का करंट भी ग्रेजुअली बढ़ रहा है और टी थ्री टी फोर का करंट भी ग्रेजुअली गिर रहा है, ठीक है। अब देखो सप्लाई का current red curve minus blue curve, red curve minus blue curve, तो ऐसा आएगा ट्रेपेजॉइडल, ठीक है। और देखो ये जो एंगल है ना जहां पे जीरो को क्रॉस करेगा ये alpha plus mu by two होगा। आप कहोगे सर ये कैसे? मेरे भाई ये मिड पॉइंट होगा अल्फा और अल्फा प्लस म्यू का, ये दोनों का मिड पॉइंट होगा, ये दोनों का मिड पॉइंट होगा। गजेंद्र मेरे भाई हम यहां बात कर रहे हैं हाईली इंडक्टिव लोड की, रेजिस्टिव लोड की नहीं कर रहे, ठीक है, रेजिस्टिव लोड की बात नहीं कर रहे हैं, हाईली इंडक्टिव लोड की बात कर रहे हैं जिसका आई नॉट कांस्टेंट है, ठीक है। मुझे बताओ ये समझ आया सब लोगों को? ये जो ग्राफ मैंने बनाया है आईएस का, मैंने क्या किया है, रेड वाला ग्राफ माइनस ब्लू वाला, तो जीरो माइनस आई नॉट तो minus I naught, I naught minus zero तो ये आई नॉट आ गया। लेकिन बीच में जब दोनों इक्वल हैं, जहां दोनों एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हैं वहां इनका डिफरेंस आएगा जीरो, वहां इनका डिफरेंस क्या आएगा, जीरो।
अब देखो हम लोग क्या बोलेंगे, सबसे पहले वी नॉट एवरेज की बात कर लेते हैं। तो फुल वेव रेक्टिफायर के कारण इसका पीरियड है पाई। हम लोगों का कंडक्शन शुरू होगा अल्फा प्लस म्यू से पाई तक, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, one plus cos alpha plus mu, ये बन गया। ठीक है, अब एक बार निकाल लेते हैं, एक बार निकाल लेते हैं मेरे भाई विदाउट source inductance, एक बार निकाल लेते हैं without source inductance. Without source inductance आप क्या कहोगे कि भाई वी नॉट एवरेज आएगा वन बाय पाई अल्फा से pi V M sine omega T D omega T, V M by pi one plus cos alpha, one plus cos alpha. अब इन दोनों वैल्यूज को देखते हुए मेरे भाई आप मुझे डेल्टा वी नॉट तो बता ही सकते हो, डेल्टा वी नॉट तो बता ही सकते हो। आप कहोगे sir V M by pi cos alpha, ठीक है, ये है आपका डेल्टा वी नॉट। ठीक है, ये आपका आ रहा है मेरे भाई delta V naught, delta V naught. ठीक है, अच्छा हाँ पाई प्लस अल्फा होगा conduction, sorry pi plus alpha होगा, बहुत अच्छी बात लिखी है, पाई नहीं होगा। ठीक है भाई, ये सही हो गया। ठीक है, पाई प्लस अल्फा तक कंडक्शन चल रहा था, तो ये हमारे पास वी नॉट एवरेज पुराना और एक वी नॉट एवरेज नया आ गया जिसका डिफरेंस इतना आ रहा है। अब एक बात और अगर समझें, ओवरलैप के दौरान चारों डिवाइस कंडक्ट करती हैं, ध्यान से सुनना, ओवरलैप के दौरान चारों डिवाइस आपकी कंडक्ट करती हैं। और मेरे बंधु अगर चारों डिवाइस कंडक्ट कर रही हैं, ध्यान से सुन लेना, तो आप ये सोचो जब टी वन टी फोर दोनों ऑन हो गए, जब टी वन टी फोर दोनों ऑन हो गए तो आपको ये नहीं लगता आपकी सप्लाई शॉर्ट हो गई? या ऐसा सोचो जब टी वन टी थ्री दोनों ऑन हो गए, ये वाला भी ऑन हो गया, और ये भी ऑन हो गया, तो ऐसे आपकी सप्लाई शॉर्ट नहीं हो गई, आपका सप्लाई वाला सर्किट तो शॉर्ट हो गया ना। जब दोनों ऊपर वाले थायरिस्टर ऑन हो गए तो आपका सप्लाई वाला सर्किट क्या हो गया, शॉर्ट हो गया। ठीक है, तो मैं ये कहता हूँ from alpha to alpha plus mu, इसमें क्या हो रहा है, अल्फा से अल्फा प्लस म्यू में इसमें हो रहा है कि भाई all four devices conduct, all four devices conduct. तो supply circuit, supply circuit shorted, short हो गया भाई। तो हम कह देंगे L L S D I by D T, सारी वोल्टेज किसके अक्रॉस आ गई, source inductance के। सारी अक्रॉस किसके, सारी वोल्टेज किसके अक्रॉस आ गई, source inductance के। अब इस केस में ये ध्यान देना, सोर्स का करंट कहां गया, ये गया माइनस आई नॉट से आई नॉट। अगर आप सप्लाई करंट को ऑब्जर्व करो तो वो मेरे भाई जा रहा है माइनस आई नॉट से कहां तक, आई नॉट तक। ठीक है शालू, चिंता मत करो, मैं समराइज करा दूंगा, पहले ध्यान से पढ़ लो, बहुत इजी टॉपिक है ये। मैं लिटरली बता रहा हूं कि इसमें अगर हंड्रेड परसेंट मार्क्स नहीं ला पाए, source inductance का क्वेश्चन नहीं बना पाए, तो बहुत दिक्कत वाली बात है। ये ऐसा टॉपिक है जो हर बच्चा कर जाता है। फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन आएंगे इस पे। साइन का इंटीग्रेशन माइनस कॉस करोगे, लेफ्ट साइड में आ गया टू आई नॉट, साइन का इंटीग्रेशन माइनस कॉस हो गया। तो देखो यहां से आई नॉट की इक्वेशन आ गई ना, जैसे हमने लास्ट कन्वर्टर के लिए निकाली थी, ये बन गई। अब आपने देखो जो डेल्टा वी नॉट निकाला है ना मेरे भाई, ये जो डेल्टा वी नॉट निकाला है, इसमें भी देखो V M minus V M into cos alpha minus cos alpha plus mu है, V M into cos alpha minus cos alpha plus mu. अगर ये वैल्यू आप यहां पे डाल दोगे डेल्टा वी नॉट में, तो ये बनेगी two omega L S I naught by pi. Omega होता है टू पाई एफ, ठीक है। तो आप ऐसे भी कह सकते हो कि वी नॉट जो नया आएगा, जो वी नॉट नया आएगा वो पुराना वाला माइनस ये चेंज, माइनस ये चेंज। अब देखो मेरे भाई, मैं फिर वही कहूँगा कि मैं दो इक्वेशन याद करने के लिए बोलूँगा, एक आई नॉट और एक ये। एक सेकेंड, इसमें एक गलती हो गई है हमसे, कॉस अल्फा रह गया है, ठीक है। ये दो इक्वेशन, ये दो इक्वेशन मैं आपको बोलूँगा याद करने के लिए। आप कहोगे सर एग्जाम में याद कैसे रखेंगे? अरे भाई बहुत इजी है। कितने थायरिस्टर हैं इस सर्किट में? कितने थायरिस्टर हैं? चार थायरिस्टर हैं, तो four F L S I naught. पिछले वाले में कितने थे? एक थायरिस्टर था, इसीलिए F L S I naught. एक thyristor F L S I naught, चार thyristor four F L S I naught. तो वोल्टेज में कितना चेंज होता है? F L S I naught into number of thyristor, into number of thyristor. समझ आ गया? अब देखो कि सोर्स करंट की शेप क्या होगी। सोर्स करंट की शेप क्या होगी? अगर लोड रेजिस्टिव है तो, तो मेरे भाई साइनोसोइडल आएगी, क्योंकि वी नॉट को फॉलो करेगा। वी नॉट साइन वाला ग्राफ आता है तो आई नॉट भी साइन वाला ग्राफ आएगा। अगर, अगर एल एस ना लो, अगर एल एस ना लो तो मेरे भाई कैसी आती है? स्क्वायर वेव। देखो ये आ गई, ये स्क्वायर वेव आ रही थी। और अगर एल एस भी लोगे तो क्या आएगी? ट्रेपेजॉइडल। एल एस भी लोगे तो क्या आएगी? ट्रेपेजॉइडल। लेकिन इन दोनों में लोड करंट स्टिफ है, यानी I naught is constant, I naught is constant, ठीक है। आई नॉट कांस्टेंट है, तब ये कंडीशन बन रही है स्क्वायर वेव और ट्रेपेजॉइडल वेव की, स्क्वायर वेव और ट्रेपेजॉइडल वेव की। प्रकाश मेरे भाई मैंने कुछ भी नहीं किया है, मैंने यहाँ पे सिर्फ I T one T two minus T three T four किया है। तो रेड वाला जीरो है, ब्लू वाला आई नॉट है, डिफरेंस आया माइनस आई नॉट, रेड वाला आई नॉट, ब्लू वाला जीरो, डिफरेंस आया आई नॉट, जब दोनों बराबर तो डिफरेंस आया जीरो। इतना ही तो किया है। Red curve minus blue curve इस केसीएल से, इस केसीएल से I T one T two minus T three T four, ठीक है। अब देखो टू पल्स कन्वर्टर के अंदर आपको याद क्या-क्या रहना चाहिए मेरे भाई, कि V naught average is two V M by pi cos alpha minus four F L S I naught, और इसके अलावा I naught V M ये आएगा। तो देखो मैं कहता हूं कि भाई वी नॉट में जो चेंज आएगा, how much will that be, ये होता है where N is the number of S C R. ठीक है, सिंपल सा जुगाड़ है, सिंपल सा जुगाड़ है। साई करंट स्टिफ का मतलब होता है जिस लोड का करंट अचानक से ना बदले, यानी हाईली इंडक्टिव लोड, उसे करंट स्टिफ कहते हैं। अब देखो इफेक्ट क्या होता है, अ, source inductance का, एवरेज आउटपुट कम हो जाता है, ये तो हमने देख लिया N F L S I naught से। Limits the maximum range of firing angle. अब इसका क्या मतलब है, देखो यहां पे आपके टी वन टी टू कहां तक कंडक्टिंग रहे, इस वाले में भी ओवरलैप आ रहा था ना, तो कंडक्शन एक्चुअल में चला pi plus alpha plus mu तक, pi plus alpha plus mu तक कंडक्शन चला, ना कि सिर्फ पाई प्लस अल्फा तक। तो मैं कहूंगा कि सर्किट टर्न ऑफ टाइम कितना आ गया, टू पाई। ये मैंने आपको निकालना भी बताया था, फॉरवर्ड बायसिंग टू पाई पे आती है, चले थे pi plus alpha plus mu तक। ध्यान से सुनना, जब T one T two forward bias zero पे हुए तो वो अगली बार फॉरवर्ड बायस होंगे टू पाई पे, और वो कहां तक कंडक्ट किए, pi plus alpha plus mu तक। तो सर्किट टर्न ऑफ टाइम इन दोनों का डिफरेंस आ गया मेरे भाई। अब हम ये कहते हैं कि circuit turn off time should be greater than equal to device turn off time. तो इसका मतलब क्या हुआ, pi minus alpha minus mu by omega. समझना मेरी बात को, alpha should be less than equal to, समझ आया? तो ये क्या हो गया, ये हो गया आपके पास मैक्सिमम फायरिंग एंगल, ये हो गया आपके पास मैक्सिमम फायरिंग एंगल। और मेरे भाई ड्यू टू म्यू, म्यू के कारण अल्फा मैक्स रिड्यूसेस, म्यू के कारण अल्फा मैक्स कम हो जाएगा, अल्फा मैक्स कम हो जाएगा। अब देखो fundamental displacement factor reduces, fundamental displacement factor अब आता है cos alpha plus mu by two. तो ऑब्वियसली कॉस के अंदर अगर एंगल बढ़ रहा है तो एफडीएफ कम हो रहा है। डिस्टॉर्शन फैक्टर इंक्रीजेस, इसका रीजन होता है कि trapezoidal wave, trapezoidal wave is more closer to sinusoidal, is more close to साइनोसोइडल, तो इसीलिए इसका डिस्टॉर्शन फैक्टर वन के और करीब आ जाता है, वन के और करीब आ जाता है। इनपुट पावर फैक्टर होता है G into F D F. अब G तो बढ़ रहा है, एफ डी एफ घट रहा है, तो G वाला थोड़ा सा डोमिनेट कर जाता है, तो इनपुट पावर फैक्टर स्लाइटली बढ़ जाता है, बहुत ज्यादा नहीं बढ़ता, थोड़ा सा बढ़ जाता है। गजेंद्र मेरे भाई, रेजिस्टिव लोड में आई नॉट इंस्टेंटली बदलेगा। आईएस में आप source inductance बिल्कुल एनालाइज कर सकते हो, लेकिन वहाँ एनालिसिस कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा क्योंकि करंट कांस्टेंट नहीं होता, तो ऐसी ट्रेपेजॉइडल वेव नहीं आएगी। It will be very much difficult as compare to highly inductive load. लेकिन बिल्कुल वहाँ भी सोर्स इंडक्टर इंस्टेंटली नहीं बदलने दे सकता करंट को, लेकिन करंट कहाँ का बदलेगा? लोड का। लोड का बदल सकता है, we don't have any issue. Supply से आने वाला करंट कभी भी इंस्टेंटली ना बदले। तो वहाँ पे बहुत बार आपको जो है ना आरएल सर्किट की तरह उसे एनालाइज करना पड़ेगा। लोड में आर है, सोर्स में एल है, तो सप्लाई के साथ ये एक आरएल सर्किट बन गया। विजुअलाइज करो एक बार, सोचो, एक सोर्स इंडक्टर थायरिस्टर के थ्रू लग गया एक रजिस्टर, तो ये बन गया आरएल सर्किट। तो इसका एनालिसिस काफी टफ पड़ेगा, ठीक है भाई। अब आते हैं सिक्स पल्स कन्वर्टर पे। मैंने आपको थ्री फेज रेक्टिफायर में एक चीज बताई थी मेरे भाई कि एक बात याद रखना, एक बात याद रखना कि एक वोल्टेज होती है वीसीबी जो कंडक्शन चलता है अल्फा से 60 प्लस अल्फा तक, एक होती है वीएबी जिसका कंडक्शन चलता है 60 प्लस अल्फा से 120 प्लस अल्फा तक, ठीक है। अब लेकिन इसका क्या मतलब था? सीबी का मतलब था भाई T5 और T6 conduct कर रहे हैं, C से T5 conduct कर रहा है और B से T6 conduct कर रहा है। AB का मतलब है T1 और T6 conduct कर रहे हैं। इसका मतलब है 60 प्लस अल्फा एक ऐसा एंगल है जहाँ डिवाइस चेंज हो जाती है T1 से, सॉरी T5 से T1। 60 plus alpha एक ऐसा एंगल है जहाँ डिवाइस चेंज हो जाती है T5 से T1, T5 से T1। लेकिन आप ये बहुत अच्छे से जानते हो कि डिवाइस अचानक से नहीं बदल सकती अगर source inductance हो। तो मैं ये कहूँगा कि भाई 60 प्लस अल्फा से लेके, ध्यान देना, 60 प्लस अल्फा से लेके 60 प्लस अल्फा प्लस म्यू तक डिवाइस को चेंज होने में टाइम लगेगा, तो T1, T5 and T6 ऑल थ्री कंडक्ट, ठीक है। अब देखो T1 और T5 तो लोड में करंट लेके जाएँगे, इनका करंट तो लोड में आएगा, और T6 वापस लेके आएगा, T6 आपका वापस लेके आएगा। T1 और T5 load को सप्लाई कर रहे हैं और T6 close loop पूरी करने के लिए वापस लेके आ रहा है। यानी देखो T6 में से तो करंट जाएगा I not, तो इसका ये जो LS है इसका करंट हो गया कांस्टेंट। इधर से आपके पास आएगा आई ए और आई सी, तो इसको आप ऐसे बोल दो भले ही कि आई ए और आई सी, आई ए और आई सी मिलकर के बनाएगा आई नॉट, मिलकर के बनाएगा आई नॉट. शालू म्यू का क्या मतलब है? देखो अगर दो मिली सेकेंड के लिए ओवरलैपिंग आ रही है, वो दो मिली सेकेंड मल्टीप्लाइड बाय ओमेगा, इसको हमने एंगल में कन्वर्ट कर लिया है, उसे कह रहे हैं mu. So what is overlap angle? The angular duration for which multiple devices conduct simultaneously और there is a overlap between the devices is called as the overlap angle. अब देखो आप यहां पे क्या बोलोगे मेरे भाई, D I A by D T is zero, D I A by D T plus D I C by D T equal to zero, क्योंकि आई ए प्लस आई सी कितना है, आई नॉट है। आई ए प्लस आई सी कितना है आपका, आई नॉट है। अब मुझे क्या करना है, अब मुझे क्या करना है, मुझे ये इंटरवल एनालाइज करना है, मुझे ये इंटरवल एनालाइज करना है। तो मैं क्या करता हूं मेरे भाई, मैं केवीएल लगा लेता हूं, मैं केवीएल लगा लेता हूं। तो हमें क्या करना पड़ेगा केवीएल लगाने के लिए, देखो सबसे पहले तो ना इस लूप में केवीएल लगाओ यार, ऊपर दोनों डिवाइस कंडक्ट कर रही है ना, तो इस लूप में एक बार केवीएल लगाते हैं। अब इस लूप में अगर मैं केवीएल लगाऊंगा तो मैं लिखूंगा V A naught minus L S D I A by D T. फिर नीचे वाली ब्रांच में आ जाओगे ना जब, तो ये माइनस से प्लस लिखोगे, plus L S D I C by D T, ये लिखोगे। ये केवीएल इक्वेशन बनेगी आपकी, ठीक है, ये आपकी केवीएल इक्वेशन बनेगी मेरे भाई, ठीक है। अब आप क्या करोगे, अब आप करोगे V A O V A O minus C O कितना हो जाएगा, वी ए सी हो जाएगा, वी ए सी हो जाएगा। और देखो D I C by D T, D I C by D T क्या होगा, यहां से minus D I A by D T हो जाएगा, <coughs> यहां से minus D I A by D T हो जाएगा, ठीक है। अब वी ए सी, अब भाई ये वी ए सी के बारे में अगर बात करें तो वी ए सी क्या है, वी ए बी को आप रेफरेंस मानते हो, वी ए बी को अगर आप रेफरेंस मानते हो तो आप लिखते हो V M L sine omega T. तो ये जो वी ए सी है ना, ये क्या आता है, sine omega T minus sixty, ठीक है। ये सिंपल है, A B B C C A कर लेना, फिर सी ए का उल्टा ए सी होता है तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उसके लिए आपको 180 का शिफ्ट देना पड़ेगा, ठीक है। ये बन गया। अब देखो 60 से 60 प्लस अल्फा से 60 प्लस अल्फा प्लस म्यू तक, देखो पहले T5 T6 conduct कर रहे थे, यानी T5 I naught current ले जा रहा होगा और T6 वापस ला रहा होगा। अब बाद में क्या हुआ, T1 ले जा रहा है और T6 वापस ला रहा है, T1 भेज रहा है, T6 वापस ला रहा है, यानी इस टाइम पे T1 का करंट रहा होगा 0 और इस टाइम पे T1 का करंट हो गया होगा आई नॉट. यानी ओवरलैपिंग से पहले T1 कुछ भी नहीं दे रहा था और ओवरलैपिंग के बाद कितना देने लगा, आई नॉट. इसीलिए मैंने यहां 0 से आई नॉट का इंटीग्रेशन डाला है। और V M L by two omega L S 60 plus alpha क्या होगा, sine omega T minus sixty, sine का इंटीग्रेशन माइनस कॉस आएगा और माइनस कॉस के लिए आप क्या कर सकते हो, lower limit minus upper limit.
देखो वैसी इक्वेशन आ गई ना, टू पल्स कन्वर्टर जैसी, टू पल्स कन्वर्टर जैसी ही इक्वेशन आ गई आई नॉट की, ठीक है। अब दूसरी इक्वेशन हमें किसकी चाहिए होती है? दूसरी हमें चाहिए होती है वी नॉट की, दूसरी हमें चाहिए होती है वी नॉट की। अब देखो मैं क्या बोलता हूं कि ओवरलैप के दौरान पहले मुझे ये जानना है यहां की वोल्टेज क्या है ओवरलैप के दौरान, वी पॉजिटिव। तो मैं कहता हूं कि during overlap, during overlap what is V positive? V positive आपका क्या आएगा, किसी भी ब्रांच से निकाल लो, मैं ऊपर वाली से निकाल रहा हूं, ऐसे निकाल देंगे। ध्यान देना, पॉजिटिव टर्मिनल की वोल्टेज कितनी होगी, VAO minus the drop across LS। अब D I A by D T तो देखो यहां पे निकला है ना, D I A by D T कितना निकला है, V A C by two L S, L S D I A by D T है, यहां से लिख लो V A C by two, आप एलसीएम ले लो, एसी को लिख सकते हो A minus C, A minus C, तो ये आ गया। इससे क्या समझे, ओवरलैप के दौरान किसी एक टर्मिनल की वोल्टेज क्या आती है, दो सोर्सेस का एवरेज। कौन से दो सोर्सेस का? जो दो सोर्सेस कंडक्ट कर रहे थे उन दोनों का एवरेज आ जाता है, उन दोनों का एवरेज आ जाता है। ये बात समझ आई मेरी? ये मेरी बात समझ आई? ए और सी ओवरलैप कर रहे थे ड्यूरिंग ओवरलैप, ये क्वेश्चन भी ना बहुत एग्जाम में डायरेक्ट पूछ लेते हैं। During overlap voltage of one terminal of load, one terminal of load is average of two conducting phases. अब V naught तो देखो सिंपल हो गया, V naught मेरे भाई क्या हो गया, V positive minus V negative. V positive आपने बता दिया V A O plus C O by two, और V negative होगा V B O। अब आप कहोगे सर ये कैसे? देखो B वाले फेज के अंदर मेरे भाई, B वाले फेज के अंदर इंडक्टर का कोई वोल्टेज नहीं होगा क्योंकि इंडक्टर का करंट कांस्टेंट है, तो L D I by D T zero होगा। L D I by D T zero है तो इंडक्टर का वोल्टेज जीरो है। इंडक्टर का वोल्टेज अगर जीरो हो गया तो नेगेटिव टर्मिनल पे पूरी कौन सी वोल्टेज आ गई? वीबीओ। कौन सी वोल्टेज आ गई? वीबीओ। और <coughs> वी नॉट होगा वी ए बी, कहां से कहां तक? ओवरलैप खत्म होने के बाद, ओवरलैप खत्म होने के बाद। और ये कब होगा? ओवरलैप के दौरान। तो जब आप यहां से वी नॉट एवरेज निकालोगे ना मेरे भाई, कैसे निकालोगे? 60 डिग्री का इंटरवल लेते हैं सिक्स पल्स कन्वर्टर में। पहला इंटीग्रेशन बनेगा 60 प्लस अल्फा से 60 प्लस अल्फा प्लस म्यू तक का। अब आप ना यहां पे क्या कर सकते हो, V A O plus C O होगा माइनस बी ओ, क्योंकि A plus B plus C zero होता है, तो ए प्लस सी कितना हुआ? Minus B, minus B by two और माइनस बी, तो मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं minus three by two V B O, ठीक है। A plus B plus C zero होता है तो ए प्लस सी हुआ माइनस बी। ए बी तो सिंपल रेफरेंस है। अगर आप ऐसे बनाते हो ना मेरे भाई एवरेज, तो आपके पास जो एवरेज आ जाएगा that will be three V M L by two pi, ये आ जाएगा। और V naught without L S कितना होता है, ये तो फॉर्मूला आप सभी लोगों ने याद किया होगा, three V M L by pi cos alpha. Change in V naught कितना होता है, दोनों का डिफरेंस अगर लोगे ये होता है। अब यहां पे आप आई नॉट की टर्म्स में लिख सकते हो delta V naught. I naught की टर्म्स में लिखोगे तो ये आता है six F L S I naught. याद करने का सीधा जुगाड़, कितने थायरिस्टर हैं <coughs> मेरे भाई? छह थायरिस्टर हैं, छह थायरिस्टर हैं तो six F L S I naught. तो देखो अगर हम समरी लिखें आपको फॉर्मूला क्या-क्या याद करके जाना है। एक तो आई नॉट का करना है, ये है आपका वन पल्स कन्वर्टर के लिए, ठीक है। ये है आपका टू पल्स और सिक्स पल्स के लिए, ठीक है भाई। फिर चेंज वेयर एन इज, देखो कितना सिंपल हो गया। आपको ओरिजिनल फॉर्मूले याद हैं तो आप उसमें से N F L S I naught subtract कर दोगे। टू पल्स वाले में से four F L S I naught, six pulse वाले में से six F L S I naught. Simple सा कंसेप्ट है, बहुत इजीली सॉल्व कर लोगे, ठीक है। तो ये बातें सबको क्लियर होनी चाहिए, इसके बाहर किसी फॉर्मूले पे क्वेश्चन नहीं आने वाला, इतना पता है तो आप हर क्वेश्चन सॉल्व कर।